Hello friends, Aparna knitting library में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं ये सात कलर से एक बहुत ही सुंदर स्वेटर बनाने जा रही हूँ। तो उस स्वेटर में जो डिज़ाइन पैटर्न डालने वाली हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगी इस वीडियो में, और स्वेटर की वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट जो पार्ट टू बनाऊँगी उसमें शेयर करूँगी। ये जो मैं स्वेटर बना रही हूँ ये रेनबो कलर के सीक्वेंस में बना रही हूँ। मेरी बेटी है पाँच साल की, तो मैं उसी के लिए स्वेटर बना रही हूँ। मेरी बेटी रोज़ मुझसे कहती है, मम्मा मेरे लिए रेनबो वाला स्वेटर बनाओ, रेनबो वाला स्वेटर बनाओ, आप बनाती रहती हो स्वेटर, मेरे लिए नहीं बनाती हो। तो इसीलिए उसकी फरमाइश पे मैं ये स्वेटर बनाने वाली हूँ Rainbow Style में। तो जो रेनबो का सीक्वेंस होता है उसी सीक्वेंस में मैं बनाऊंगी। ये रेड है, ये ऑरेंज है, ये येलो है, ग्रीन है, ब्लू, पर्पल, पिंक। तो इसी सीक्वेंस में मैं स्वेटर बनाने वाली हूँ। तो ये जो मैं पाँच साल के बच्चे का स्वेटर बना रही हूँ, अपनी बेटी के लिए बना रही हूँ। तो पाँच साल के स्वेटर के लिए 91 फंदे डाले हैं मैंने इसमें। ये देखिए, मैंने स्टार्टिंग रेड कलर से करी है। रेड करूंगी, फिर ऑरेंज, फिर येलो, फिर ग्रीन, फिर ब्लू, फिर पर्पल, फिर पिंक। जो रेनबो का सीक्वेंस होता है वो इसी सीक्वेंस में होता है। तो मेरे को ये गलत भी नहीं करना है, वरना मेरी बेटी बहुत गुस्सा हो जाएगी मुझसे। इसलिए कह रही थी मम्मा बिल्कुल सीक्वेंस में बनाना। और बच्चों को, जो छोटे बच्चे होते हैं उनको कलर बहुत पसंद होते हैं, तो मेरी बेटी को तो रेनबो बहुत पसंद है, उसे हर चीज़ में रेनबो चाहिए। तो कह रही थी मम्मा रेनबो वाला स्वेटर चाहिए मुझे, तो मैं उसी के लिए स्वेटर बना रही हूँ। और मैंने इसमें 91 फंदे डाले हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने कंगूरे वाले फंदे डाले हैं, जो कंगूरे वाले फंदे होते हैं इसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी देखने के लिए। तो ये 91 फंदे डाले हैं, तो इसी पे मैं बनाने वाली हूँ ये स्वेटर। तो स्वेटर को, इसकी स्वेटर में जो डिज़ाइन पैटर्न डालने वाली हूँ वो बताऊंगी आपको इस वीडियो में कि ये कैसे बनाना है। स्वेटर का जो पूरा प्रोसेस है वो उसकी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो मैं पहले बताती हूँ आपको ये सात कलर से मैंने किस सीक्वेंस में ये डिज़ाइन पैटर्न डाला है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं ये वीडियो और सीखते हैं ये beautiful design pattern rainbow style में। तो ये जो ऊन है इनको मैं साइड कर दूंगी। देखिए यहाँ पे 91 स्टिचेस लिए हैं मैंने। क्यों लिए हैं? क्योंकि ये जो डिज़ाइन पैटर्न मैं डाल रही हूँ ये 10-10 के मल्टीपल में डलती है और एक फंदा मैंने एक्स्ट्रा लिया है इस डिज़ाइन को एडजस्ट करने के लिए। तो हम जो ये स्वेटर बना रहे हैं वो कुर्ती स्टाइल में बना रहे हैं, गर्ल्स के लिए बना रहे हैं।
तो मैं एक कुर्ती स्टाइल में आपको स्वेटर बना के दिखाने वाली हूँ कि ये कैसे बनाया जाता है। तो 91 फंदों पे मैं बनाऊँगी। पाँच साल की बच्ची मेरी हो चुकी है, यानी थोड़ा बड़ा ही बनाऊँगी, छः साल तक के बच्चे के लिए बनाऊँगी। तो इतने फंदे बहुत होते हैं, एक दो फंदा एक्स्ट्रा भी हुआ तो कोई बात नहीं। कुर्ती थोड़ी ढीली ही अच्छी लगती है, स्वेटर होता तो हम दो तीन फंदे कम कर लेते, लेकिन कुर्ती स्टाइल में है तो कुर्ती स्टाइल जो होती है हमारी टाइट टाइट अच्छी नहीं लगती है, इसलिए मैं इसमें नाइन्टी वन फंदे डालूँगी। और नीचे हमें एक लाइन का बॉर्डर देना है, ज़्यादा नहीं देना है, क्योंकि ये जो डिज़ाइन है थोड़ी सी फ्रिल आती है इस डिज़ाइन में, तो इसलिए मैं इसमें बॉर्डर नहीं बनाऊँगी, बस एक लाइन का सीक्वेंस दूँगी। तो देखिए 91 फंदे डालने के बाद मैं क्या करूँगी, दो रो उल्टी उल्टी बनाऊँगी, यानी सीधी तरफ़ से भी उल्टा उल्टा और बैक साइड से भी उल्टा उल्टा। तो देखिए ये मैं सारे फंदे अपने उल्टे उल्टे बिन लूँगी। ये मेरी फ़र्स्ट रो है तो फंदे थोड़े टाइट होते हैं, इसलिए पहली रो में हमें बहुत ध्यान से बिनना है। हमारा कोई फंदा गिरना नहीं चाहिए, खुलना नहीं चाहिए, वरना आपको सारे फंदे खोल के दोबारा से डालने पड़ेंगे। तो इसलिए एक एक फंदा बहुत आराम से सारे उल्टे उल्टे बनाने हैं और बैक साइड भी पूरी उल्टी उल्टी बनानी है। ये देखिए हम दो रो बना लेते हैं, फ्रंट साइड से उल्टा उल्टा और बैक साइड से उल्टा उल्टा। देखिए यहाँ पे मेरी दो रो कंप्लीट हो गई हैं, यानी मैंने फ्रंट साइड से भी उल्टा उल्टा बिना है और बैक साइड से भी उल्टा उल्टा बिना है। जो मैं डिज़ाइन पैटर्न डाल रही हूँ, ये चार रो का डिज़ाइन पैटर्न है। बस एक ही रो में हमारी डिज़ाइन डलनी है, बाकी की तीन रो हमारी प्लेन प्लेन बनी जाएँगी। तो सबसे पहले हम इसमें क्या करते हैं, जब भी हम कोई कलर लगाते हैं तो बैक साइड से हमें पहले उल्टा उल्टा बिनना है और जो इसकी सेकंड रो होती है उसमें डिज़ाइन पैटर्न डलती है और बाकी की जो थर्ड और फोर्थ रो होती है वो हमारी नॉर्मल प्लेन प्लेन बिनी जाती है बिना डिज़ाइन पैटर्न के। तो देखिए यहाँ से मैंने फ्रंट साइड से एक लाइन का ये बॉर्डर दिया है, फिर बैक साइड से पूरा बिना है। अब मैं डिज़ाइन पैटर्न डालूँगी। तो ये दस दस के मल्टीपल में डिज़ाइन डलती है। तो किस तरीके से डालनी है देखिए, स्टार्टिंग में हमें क्या करना है, एक फंदा हमें प्लेन बिनना है। ये हमने प्लेन बिना, फिर धागा अपनी तरफ़ करके यहाँ पे डालेंगे जाली, एक जाली डाली, फिर धागा अपनी तरफ़ करके दूसरा फंदा भी हमने बिन लिया, यानी दो सीधे बिने हमने, सीधे सीधे बिने हैं। अब ये देखिए दो जाली डल गई, यानी दो फंदे हमारे यहाँ बढ़ गए। फिर क्या करना है, धागा अपनी तरफ़ करना है और दो का एक करना है। ये दो फंदे हमें उल्टे उल्टे बिनने हैं और दो का एक करना है। देखिए दो का एक करा, फिर से हम दो का एक करेंगे और फिर से हम दो का एक करेंगे। तो ये हमने तीन फंदे यहाँ पे, जो तीन बार हमने दो का एक, दो का एक, दो का एक करा, यानी तीन फंदे हमारे यहाँ पे कम हो गए। तो दो जाली हमने यहाँ डाली थी तो एक जाली हम यहाँ पे बढ़ाएँगे। तो कैसे बढ़ाएँगे, देखिए धागा पीछे करेंगे और एक फंदा तो हम प्लेन बिनेंगे, फिर हम एक जाली यहाँ पे डालेंगे। तो ये हमारा सीक्वेंस देखिए तीन फंदे हमारे यहाँ पे बढ़ गए और यहाँ पे तीन फंदे घट गए। तो इसी सीक्वेंस में हमें डिज़ाइन पैटर्न डालना है। तो देखिए यहाँ पे बीच में हमारी तीन जाली आ जाएँगी, एक जाली हो गई, फिर एक जाली और डालेंगे, फिर धागा अपनी तरफ़ करके एक जाली और डालेंगे। तीन जाली डालने के बाद धागा अपनी तरफ़ करेंगे और तीन बार दो का एक करेंगे, एक बार दो का एक, दो बार दो का एक और तीसरी बार दो का एक। जो दो का एक करना है, ये उल्टे फंदे किए जाएँगे और जो जाली डालनी है वो सी, सीधी सीधी डाली जाएगी। फिर धागा पीछे की तरफ़ करके एक फंदा हम सीधा बिनेंगे। तो देखिए फिर क्या करना है, धागा अपनी तरफ़ करके फिर तीन जाली डालनी है, एक जाली, फिर धागा अपनी तरफ़ करके दूसरी जाली, फिर धागा अपनी तरफ़ करके तीसरी जाली, फिर धागा अपनी तरफ़ करके दो के एक तीन बार करेंगे, यानी दो का एक किया एक बार, दो का एक किया दो बार और दो का एक किया तीन बार। तो इसी सीक्वेंस में ये पूरी जो डिज़ाइन पैटर्न है डलेगी इस रो में। तो इस तरीके से हम पूरी रो कंप्लीट करेंगे। देखिए तीन बार हमने यहाँ पे तीन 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 बार दो का एक, दो का एक, दो का एक किया, फिर तीन बार हम जाली डालेंगे। तो पहले एक फंदा बिन लेंगे, फिर तीन बार जाली डालेंगे, यानी एक जाली, दो जाली और तीन जाली। बस ये जो डिज़ाइन पैटर्न है, बस एक ही रो का है, बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है और जब बनती है बहुत ही खूबसूरत लगती है। तो आप किसी भी baby sweater में भी डाल सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन में भी डाल सकते हैं, किसी में भी डाल सकते हैं आप इसको, बहुत ही सुंदर लगती है। देखिए फिर हमें क्या करना है, दो का एक, दो का एक, दो का एक। तो हमें ध्यान रखना है कि दो का एक हमें उल्टे फंदे बिनने हैं और जाली हमें सीधी फंदे डालनी है। और यहाँ दो का एक करने के बाद एक फंदा हमारा सीधा बिना जाएगा। तो इसी सीक्वेंस में हम अपनी पूरी रो कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पे हम रो के एंड में पहुँचे हैं और यहाँ पे देखिए कैसे डिज़ाइन को सेट करना है। यहाँ पे स्टार्टिंग में हमने दो जाली डाली थी और यहाँ पे हमने दो का एक, दो का एक, दो का एक किया है, तो यानी एक जाली हमारी अभी कम है, तो हम एक जाली इस वाले फंदे पे डालेंगे। तो लास्ट वाले फंदे पे हम एक जाली और डाल देंगे। तो हमारी जो डिज़ाइन का सिक्वेंस है, यानी दस दस के मल्टीपल का जो सिक्वेंस है वो हमारा कंप्लीट होगा। तो इस तरीके से डिज़ाइन पैटर्न डालना है और ये डिज़ाइन पैटर्न बहुत ही ईजी है, एक लाइन की है। अगर आप एक ही साथ यहाँ पे तीन जाली डाल देंगे तो स्वेटर में क्या होगा, एक तरफ तो आपके फंदे बढ़ गए और इधर दो का एक, दो का एक, दो का एक करके घट गए, तो आपका जो स्वेटर होगा वो एक तरफ को चले जाएगा। इसलिए इस डिज़ाइन को बैलेंस करने के लिए दो जाली एक तरफ और एक जाली एक तरफ डालनी है, या एक जाली आप एक तरफ डालिए, दो जाली एक तरफ डालिए। इस सीक्वेंस को इस तरीके से रिपीट कर करके हमें बनाना है। अब हम क्या करते हैं, बैक साइड में आते हैं और बैक साइड में हमें क्या करना है, पूरी रो हमारी उल्टी उल्टी भी दी जाएगी। तो ये जो हमारी इसकी दो रो हैं, यानी बैक साइड से उल्टी उल्टी बनी जाएगी और फ्रंट साइड से सीधी सीधी बनी जाएगी। तो हम दो रो कंप्लीट कर लेते हैं, फिर हम दूसरा कलर लगाएँगे और दूसरा कलर हमें हमेशा बैक साइड से लगाना है और हमारी जो फ्रंट साइड होगा वहाँ पे डिज़ाइन पैटर्न डलेगा। तो हम पहले दो रो बना लेते हैं, फिर मैं बताती हूँ आपको कि जो कलर है किस तरीके से लगाना है और किस तरीके से फिर से डिज़ाइन पैटर्न डलेगा। तो हम दो रो बना लेते हैं, उल्टी तरफ से उल्टी उल्टी और सीधी तरफ से सीधी सीधी। और ये जो जाली वाला फंदा है इसको भी हम इसी तरीके से बिन लेंगे, इसको छोड़ना नहीं है, बिनते चले जाना है, वरना हमारे फंदे कम हो जाएंगे। तो इसी सीक्वेंस में इसको बना लेते हैं।
देखिए, यहाँ मेरी फ्रंट साइड की रो कंप्लीट हो गई है और एक सीक्वेंस कंप्लीट हो गया है डिज़ाइन पैटर्न का। ये देखिए, यहाँ पे मेरे फंदे जो हमने डाले थे, उसके बाद मैंने एक रो उल्टी उल्टी बनाई थी और फिर मैंने ये चार लाइन का डिज़ाइन पैटर्न डाला है। यानी बैक साइड से पहले मैंने पूरा उल्टा उल्टा बिना, फिर फ्रंट साइड से डिज़ाइन पैटर्न डाला, फिर बैक साइड से पूरा उल्टा उल्टा, फिर फ्रंट साइड से पूरा सीधा सीधा। तो चार रो की ये डिज़ाइन पैटर्न है, बहुत ही सुंदर है, आप ज़रूर डाल के देखिए। अब हम क्या करते हैं, इसमें कलर चेंज करते हैं। अगर आपको कभी कोई स्वेटर बनाना है, लेडीज़ कार्डिगन बनानी है, तो पूरा आप एक कलर में भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो इस सीक्वेंस को रिपीट कर करके आपको बनाना है। तो मैं दूसरा कलर फिलहाल लगा रही हूँ, तो मैं रेड के बाद लगाऊंगी ऑरेंज। जो रेनबो पैटर्न है उसमें रेड के बाद ऑरेंज आता है, इसलिए मैं ऑरेंज लगाऊंगी। तो किस तरीके से लगाना है देखिए, बैक साइड से हमारा कलर अटैच्ड होगा, तो हम कलर यहाँ पे हम ऑरेंज कलर लगाएंगे। और ये मैंने रेड कलर की जो ऊन थी ये कट कर दी है, क्योंकि जो सात कलर की ऊन है बहुत उलझ जाएगी, तो मैंने इसलिए इसको हटा दिया है। और यहाँ पे हम लगाएंगे ऑरेंज कलर की ऊन और पूरी रो हम बनाएंगे उल्टी उल्टी, यानी सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बिनेंगे। तो हम सारे फंदे उल्टे उल्टे बिन के ये रो कंप्लीट करेंगे। और यहाँ पे जो ये ऊन है ये हमने ज्वाइंट करा है, इसमें हम लगा लेंगे गांठ। तो देखिए मैंने यहाँ पे गांठ लगा ली है, ये देखिए गांठ लगा के पूरी रो मैं उल्टी उल्टी बनाऊंगी। और लास्ट में जितने भी फंदे हमारे ये हैं, देखिए बैक साइड कंप्लीट करने के बाद हम फिर से फ्रंट साइड में आएंगे और फ्रंट साइड में यही डिज़ाइन पैटर्न हमें दोबारा से डालना है। तो क्या करना है, हमें पहला फंदा पहला फंदा सीधा बिनना है। देखिए सीधा बिना, फिर धागा अपनी तरफ करके दो जाली डालनी है, एक जाली, फिर धागा अपनी तरफ करके दो जाली, फिर दो तीन बार हमें क्या करना है, दो का एक दो का एक करना है। धागा अपनी तरफ करके दो का एक किया, फिर दो का एक किया, फिर दो का एक किया, ये तीनों फंदे हमारे उल्टे उल्टे बिने जाएंगे। फिर धागा पीछे की तरफ करके हम एक फंदा सीधा बिनेंगे, फिर तीन जाली डालेंगे, एक जाली, दो जाली, तीन जाली, फिर धागा अपनी तरफ करके दो का एक तीन बार, एक बार, दो बार और तीन बार। फिर तीन के करने के बाद फिर एक फंदा सीधा। तो इसी सीक्वेंस में हमारा पूरा डिज़ाइन पैटर्न डलेगा। और आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपने नीचे वाले में एक फंदा लिया है साइड में, फिर जाली डाली है, तो आपको ऊपर वाले में भी एक ही फंदा रखना है। वरना अगर यहाँ पे आपने जैसे एक फंदा रखा, यहाँ पे दो फंदे के बाद जाली डाली, तो क्या होगा, आपकी जो डिज़ाइन पैटर्न है वो सीक्वेंस में नहीं बैठेगी और आपकी डिज़ाइन पैटर्न टेढ़ी हो जाएगी। यानी इस ये जो आपका ये नीचे फ्रिल जैसी आई है, इसके ऊपर सेम यही आना चाहिए, तो जाली के ऊपर जाली आनी चाहिए। तो इसका ध्यान रखना है आपको कि एक फंदा हमारा यहाँ पे साइड में बचना चाहिए और एक फंदा हमारा यहाँ पे एंड में बचा था, तो एक ही फंदे पे हमारी लास्ट में जाली डलेगी। तो सेम सीक्वेंस में हम पूरी रो बना लेते हैं और ये डिज़ाइन पैटर्न इसी रो में बनेगी बस, और बाकी की दो रो हमारी सीधी तरफ से सीधी और उल्टी तरफ से उल्टी उल्टी बनी जाएगी। तो हम ये डिज़ाइन पैटर्न पहले इस रो में कंप्लीट करते हैं।
ये देखिए, ये रो मेरी कंप्लीट हो गई है। अब हमें क्या करना है, बैक साइड से पूरा उल्टा उल्टा बिनना है और फ्रंट साइड से पूरा सीधा सीधा बिन के दो रो कंप्लीट करनी है। फिर दो रो कंप्लीट करने के बाद फिर हम तीसरा कलर लगाएँगे और सेम वैसे ही बिनना है जैसे हमने ऑरेंज बिना है। तो इसी सीक्वेंस में हम बिनते हुए अपने सेवन कलर यूज़ करेंगे। तो ऑरेंज कलर बिनने के बाद अब मेरा आएगा येलो कलर। तो पहले मैं इसकी दो रो बनाऊँगी, फिर येलो कलर अटैच करूँगी। तो ऐसे ही सेवन कलर से मैं सीक्वेंस बनाऊँगी। ये देखिए, नीचे कंगूरे वाले फंदे थे, उसके बाद मैंने एक उल्टी धारी डाली पूरी में, फिर बैक साइड से मैंने डिज़ाइन स्टार्ट करी है। तो इसी सीक्वेंस में हम सात कलर से अपना इसकी लंबाई कंप्लीट करते हैं। तो मैं आपको सात कलर लगा के दिखाती हूँ ये किस तरीके से लग रहा है। देखिए, यहाँ पे मैंने सेवन कलर यूज़ करके, सात कलर यूज़ करके सीक्वेंस देखिए कैसे ये रिपीट कर करके बनाया है। कितना सुंदर डिज़ाइन पैटर्न बना है। रेड है, ऑरेंज है, येलो है, ग्रीन है, ब्लू है, पर्पल है, पिंक। अब पिंक के बाद फिर से मेरा यही सीक्वेंस रिपीट होगा, यानी फिर मैं पिंक के ऊपर लगाऊँगी रेड। तो देखिए कितनी सुंदर डिज़ाइन पैटर्न बन के तैयार हुई है। और ये आप एक कलर में भी डाल सकते हैं, दो कलर में भी डाल सकते हैं। अगर आप कोई लेडीज़ कार्डिगन बनाएँ तो उसमें एक कलर के सीक्वेंस में ये डिज़ाइन डालिए, बहुत अच्छी लगती है। बच्चों के स्वेटर में भी अच्छी लगती है। और फंदों का अंदाज़ा आपको कैसे लेना है, दस दस के मल्टीपल में फंदे रखने हैं और जितने भी एक्स्ट्रा फंदे होंगे वहाँ पे हम यहाँ पे किनारे किनारे एक्स्ट्रा रखेंगे। जैसे यहाँ पे मैंने एक फंदा एक्स्ट्रा रखा था, सपोज आपके तीन फंदे एक्स्ट्रा हो रहे हैं तो दो फंदे आप इधर रख लीजिए, उसके बाद जाली डालिए और दो फंदे इधर हो जाएँगे। तो इस सीक्वेंस में आपको ये डिज़ाइन पैटर्न डालना है और बहुत ही सुंदर डिज़ाइन पैटर्न मेरा बनके तैयार हुआ है। ये देखिए, बहुत ही सुंदर मेरा डिज़ाइन पैटर्न बना है ये। तो इसी सीक्वेंस में मैं इसकी लंबाई कंप्लीट करूँगी। फ़िलहाल इस वीडियो में मैंने आपको ये बताया है कि ये डिज़ाइन पैटर्न कैसे डाला जाता है। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर नहीं किया है तो, और अपने दोस्तों के साथ मेरी वीडियो को शेयर भी करिएगा। तो इसके सेकंड पार्ट में आपको पूरी कुर्ती बताने वाली हूँ कि मैंने कुर्ती कैसे बनाई है। अभी सिर्फ ये डिज़ाइन पैटर्न सीख लीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगी कि ये कुर्ती कैसे बनाई जाएगी। तो इसी सीक्वेंस में हम इसकी लेंथ कंप्लीट करके अपनी कुर्ती की हाइट कंप्लीट करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। Bye bye.